Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. I hope you are doing well. जैसे कि आप सभी को पता है कि nta ने PhD entrance exam के फॉर्म निकाले थे, जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी, jnu, इसके अलावा BHU एंड BBAU, इन सभी यूनिवर्सिटीज़ का जो एग्जाम है वो nta कंडक्ट करने वाला है फॉर PhD एग्जाम, फॉर PhD कोर्स। तो गाइज इन सभी कोर्सेज के लिए, इन सभी एंट्रेंस एग्जाम के लिए क्या सिलेबस रहने वाला है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है PhD entrance वाली, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर सिलेबस वाले टैब में अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे सिलेबस जो है वो अपलोड किया कर दिया है nta ने। अब सिलेबस को आपको किस तरीके से देखना है और क्या कुछ इसमें गिवन है मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर सिलेबस वाले टैब में पहले सिलेबस गिवन नहीं था, बट ये रिसेंटली nta ने चीज़ों को यहाँ पर अपडेट किया है और सब्जेक्ट वाइज जो सिलेबस यहाँ पर अपडे-, अपडेट कर दिया गया है। तो मैं यहाँ पर, अ, एक दो आपको ओपन करके समझा देता हूँ किस तरीके से आपको सिलेबस को चेक करना है, बिकॉज इन चीज़ों को समझना जरूरी है। और इससे पहले हम आगे बढ़े मैं आपको बता दूं कि नेगेटिव मार्किंग, मार्किंग जो इस एग्जाम में नहीं है और एग्जाम बाइलिंगुअल होगा, इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम दोनों में होगा, तो किसी को भी किसी भी तरह की कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जो साइंस वाले सब्जेक्ट हैं वो केवल इंग्लिश में लिए जाएंगे, बाकी जितने भी एग्जाम है सभी इंग्लिश और हिंदी, अ, दोनों ही लैंग्वेज में एग्जाम कंडक्ट किए जाएंगे। एक बड़ा डाउट आ रहा था स्टूडेंट्स की तरफ से कि सर दोनों लैंग्वेज में एग्जाम होगा क्या, तो हाँ, जो एग्जाम है आपका दोनों लैंग्वेज में होगा, जैसे कि UGC NET में होता है। अब मैं यहाँ पर सिलेबस ओपन करके दिखाता हूँ आपको। सपोज करो मैंने अडल्ट, अ, जो एजुकेशन है इसका मैंने ओपन करके दिखाया है यहाँ पर। तो यहाँ पे मेंशन है कि पा-, यहाँ पर जो एग्जाम होगा पार्ट ए पार्ट बी करके, अ, होगा और हन-, टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके, अ, एंट्रेंस एग्जाम में। 50 क्वेश्चन होंगे रिसर्च मेथोलॉजी के एंड 50 क्वेश्चन होंगे आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक। सपोज करो आप एडल्ट एजुकेशन से बिलोंग करते हो तो ऐसे में जो आपका एग्जाम होगा वो आपका जो, जो भी आपने पढ़ा है पोस्ट ग्रेजुएशन में या जो आपका सिलेबस है UGC NET में, वहीं से सेम टू सेम आपका सिलेबस फॉलो किया जाएगा और वहीं से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो रिसर्च मेथोलॉजी जो है वो सभी के लिए कॉमन है, सभी सब्जेक्ट में रिसर्च मेथोलॉजी पूछी जाएगी। अगर हम बात करें कंप्यूटर साइंस, मैंने यहाँ पर 3-4 सब्जेक्ट का ओपन करके दिखाया हुआ है। अगर हम बात, बात करें कंप्यूटर साइंस की तो यहाँ पर सेम पैटर्न है, 100 क्वेश्चन है, पार्ट ए पार्ट बी करके। पार्ट ए में 50 क्वेश्चन होंगे रिसर्च मेथोलॉजी के एंड पार्ट बी में 50 क्वेश्चन होंगे सब्जेक्ट स्पेसिफिक, मतलब कंप्यूटर साइंस के। तो यहाँ पे आप देखेंगे नीचे की तरफ अगर आप आते हो तो रिसर्च जो है, रिसर्च मेथोलॉजी का सिलेबस गिवन है, कुछ यहाँ पर, अ, चीजें गिवन है। और इसके अलावा पार्ट बी में आपसे बोल दिया कि जो भी आपका सब्जेक्ट है आप उससे स्टडी करो, जो भी आपके पोस्ट ग्रेजुएशन बुक्स हैं वहीं से एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे, या आपका UGC NET वाला सिलेबस भी फॉलो कर सकते हो। मैंने यहाँ पर एजुकेशन वाले सब्जेक्ट को चेक किया और मैंने यहाँ पे देखा कि जो research methodology that is common for all, और इसके अलावा जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक है इसका, इस, इन्होंने यहाँ पर टोटल 10 यूनिट करके सिलेबस दिया हुआ है। तो काफी सारे ऐसे सब्जेक्ट हैं जहाँ पर 10 यूनिट्स करके सिलेबस गिवन है। और ये जो 10 यूनिट्स है आपकी UGC NET वाली, अगर आप देखेंगे ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे तो यूनिट 1 2 3 4 करके इस तरीके से आप देखेंगे यहाँ पर टोटल 10 यूनिट तक का सिलेबस गिवन है और ये 10 के 10 यूनिट जो है आपके UGC NET वाली हैं। तो यहाँ पर स्पेसिफिकली उन्होंने बोल दिया है कि जो भी आप पढ़ेंगे, अगर हम बात करें इंग्लिश सब्जेक्ट की तो आप देखेंगे यहाँ पर again research methodology 50 question and subject specific 50 question, और अगेन आप यहाँ देखेंगे टोटल 10 यूनिट्स आपको गिवन है जो कि सेम आपका UGC NET जैसा ही है और जैसा कि आप जानते हो कि पोस्ट ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन से क्वेश्चन बनते हैं तो उस तरीके की चीज़ें जो यहाँ पे कवर की जाएंगी। अगर हम बात करें हिंदी सब्जेक्ट की तो अगेन आप देखेंगे यहाँ पर टोटल टेन यूनिट्स गिवन है, तो यहाँ से आपको आइडिया लग गया होगा किस तरीके से यहाँ पे चीज़ें होने वाली हैं। और यहाँ पर अगर आपको अपने सब्जेक्ट का सिलेबस नहीं मिलता है, अगर आप नीचे तक आते हो और आपको लगता है कि मेरा सब्जेक्ट यहाँ पर मेंशन नहीं है, सिलेबस गिवन नहीं है, तो इन्होंने अपने जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन इशू किया था nta ने, उसमें कहा था कि रिसर्च मेथोलॉजी से 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और, और इसके अलावा जो भी आपका सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट के लिए आप UGC NET वाला सिलेबस फॉलो कर सकते हो। स्पेसिफिकली बोला था, स्पेसिफिकली लिखा हुआ इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में कि जो आपका पार्ट टू है उसके लिए आप UGC NET वाला सिलेबस फॉलो कर सकते हो, वहीं से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो अगर आप UGC NET की तैयारी कर रहे हो तो डेफिनेटली यहाँ की भी प्रिपरेशन आपकी हो जाएगी। और रिसर्च मेथोलॉजी जो 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आपको पता है कि UGC NET में केवल पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं रिसर्च, रिसर्च एप्टीट्यूड से, जबकि रिसर्च मेथोलॉजी में काफ़ी इन डेप्थ चीज़ें पूछी जाती हैं। तो आपको रिसर्च मेथोलॉजी के लिए काफ़ी इन डेप्थ स्टडी करने की जरूरत है। अगर आप सिर्फ UGC NET वाला रिसर्च एप्टीट्यूड पढ़ के जाओगे तो काफ़ी चांसेस है कि आप कम स्कोर कर पाओगे, बिकॉज नंबर ऑफ क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पर और काफ़ी इन डेप्थ क्वेश्चन भी यहाँ पर एंट्रेंस में पूछे जाते हैं, because this is for PhD. PhD entrance के लिए आपको काफ़ी इन डेप्थ नॉलेज होनी जरूरी है। तो इसलिए हमने UGC NET MENTOR अपनी एंड्रॉइड ऐप पर हमने रिसर्च मेथोलॉजी का कोर्स आपको अवेलेबल करवाया है। इस रिसर्च मेथोलॉजी कोर्स में आपको लेक्चर्स मिलेंगे बायलिंगुअल, इसके अलावा मॉक टेस्ट होंगे एंड PDF नोट्स होंगे जिनको डाउनलोड करके आप मल्टीपल टाइम रिवीजन कर सकते हो। इसके अलावा आपको यहाँ पर 200 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी दिए जाएंगे जो कि एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन मिलने के चांसेस हैं। अभी लास्ट ईयर जो एग्जाम हुआ था इग्नू का एंड दिल्ली यूनिवर्सिटी का, इन 200 एमसीक्यू से डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिले थे। तो ये जो एमसीक्यूज हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं, ये भी आपके, आपको इसी कोर्स में मिल जाएंगे। So UGC NET MENTOR app install कर सकते हो आप गूगल प्ले स्टोर से, और अगर आप iOS यूजर हैं तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कमेंट बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। सो फटाफट से इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए और आपकी phd entrance की प्रिपरेशन स्टार्ट कर लीजिए। अगर आप प्रैक्टिकली सोचो तो यहाँ पर आपको रिसर्च मेथोलॉजी की स्टडी करना, इन डेप्थ करना बहुत जरूरी है, और अगर आप इस तरीके से स्टडी करते हो तो काफ़ी हाई चांसेस है कि काफ़ी, कि काफ़ी अच्छा स्कोर कर जाएंगे आप। सो, इस वीडियो में इतना ही गाइस, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.